नमस्कार विद्यार्थियों, study29 Academy के एक और नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। आज हम कक्षा 8 की hindi की कार्यपुस्तिका का कार्यपत्रक 93 हल करेंगे। तो इससे कार्यपत्र को समझने के लिए वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखें और अपना कोई सुझाव हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। सबसे पहले देख लेते हैं दक्षता। गद्यांश या पद्यांश को पढ़कर समझ के साथ प्रश्नों के उत्तर दे पाना। तो यहाँ पर हमें जो गद्यांश दे रखा है उसको ध्यान से पढ़ना है और दिए गए प्रश्नों के उत्तर देने हैं। तो नीचे दी गई कविता को पढ़कर प्रश्नों के उत्तर लिखिए। शुद्ध हवा और पानी शुद्ध खा पी बन गए गौतम बुद्ध, बोले सभी प्रेम से रहो नहीं चाहिए हमको युद्ध। तो गौतम बुद्ध कैसे बनते हैं यहाँ कविता के माध्यम से बनाया जा रहा है। शुद्ध हवा और शुद्ध पानी खा और पी के गौतम बुद्ध बन गए और वो कह रहे हैं सबको प्रेम से रहना चाहिए, आपस में युद्ध नहीं करना चाहिए। किंतु मिलावट का घी खा हम सबने यही सीखा, बात बात पर होना क्रोध, बात बात पर करना युद्ध। लेकिन हम तो क्या मिलावट का जो घी है उसको खा खा कर उल्टा सीख रहे हैं। बात बात पर क्रुद्ध होना यानी गुस्सा करना और बात बात पर युद्ध यानी लड़ाई करना हम सीख रहे हैं मिलावटी घी खाकर। शुद्ध हवा दो पानी शुद्ध हम भी बन जाएं गौतम बुद्ध। यानी हमें भी अगर शुद्ध हवा और पानी मिलेगा तो हम भी गौतम बुद्ध की तरह हम भी गौतम बुद्ध बन सकते हैं। तो वह पहला प्रश्न दिया यहाँ पर, कविता के अनुसार मिलावट का घी खाकर हमने क्या सीखा है। तो इसका उत्तर इस प्रकार होगा, कविता के अनुसार मिलावट का घी खाकर हमने बात बात पर क्रुद्ध होना यानी गुस्सा करना व लड़ाई करना सीखा है। ये इसका उत्तर हो जाएगा। दूसरा प्रश्न, आपके अनुसार इस कविता का शीर्षक क्या हो सकता है। तो इसका उत्तर हम इस प्रकार लिखेंगे, मेरे अनुसार इस कविता का शीर्षक शुद्धता का महत्व हो सकता है। तो ये इसका उत्तर हो जाएगा। तीसरा प्रश्न, कविता के अनुसार गौतम बुद्ध ने हमें क्या संदेश दिया है। गौतम बुद्ध है वो हमें इस कविता के अनुसार क्या संदेश दे रहे हैं। तो इसका उत्तर इस प्रकार लिखेंगे, कविता के अनुसार गौतम बुद्ध ने हमें आपस में प्रेम भाव से रहने, किसी से भी युद्ध नहीं करने का संदेश दिया है। चौथा प्रश्न, क्या आपके आसपास भी ऐसे कोई व्यक्ति है जो बात बात पर क्रुद्ध होते हैं, आप उन्हें कैसे समझाएंगे। तो इसमें आपको बताना है कि आपके आसपास भी अगर कोई ऐसा व्यक्ति है जो बात बात पर गुस्सा करता है यानी क्रुद्ध होता है तो उन्हें आप कैसे समझाते हो, ये भी लिखना है। तो इसका उत्तर हो जाएगा, हाँ हमारे आसपास भी बात बात पर क्रुद्ध होने वाले व्यक्ति मिल जाते हैं। हालांकि ऐसे व्यक्ति को समझाना मुश्किल होता है, लेकिन प्रेम भाव से उन्हें समझाने का प्रयास करते हैं। तो ऐसे व्यक्ति को वैसे समझाना बड़ा ही मुश्किल होता है, लेकिन हम प्रेम भाव से उनको समझाने का प्रयास करते हैं। पांचवा प्रश्न, हवा को शुद्ध रखने के लिए हमें क्या क्या करना चाहिए, अपने विचार लिखिए। तो इसका उत्तर हो जाएगा, हवा को शुद्ध रखने के लिए हमें पेड़ पौधे नहीं काटने चाहिए, व ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगाने चाहिए। तो हवा को शुद्ध रखने का सबसे अच्छा उपाय यही है। इसके अलावा आप प्रदूषण कम से कम करें ताकि हवा शुद्ध बनी रहे। तो इस प्रकार इस वीडियो में हमने कार्यपत्रक 93 को हल किया। अगले वीडियो में हम अगला कार्यपत्रक हल करेंगे।
वीडियो अगर उपयोगी लगा हो तो इसको लाइक करें और अपने दोस्तों में शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन भी दबा दें ताकि आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल सकें। वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।